नमस्कार दोस्तों, आप सभी का सुआगत है ऐसी क्या प्रोब्लम हा रही है? permg launch क्यों नहीं हो रहा बार बार दिलासा दे रहे हैं की soon permg will come soon come soon क्या problem हो रही है, कुछ soon problems के बारे में आजब बात करेंगे चैनल पर नहीं है तो subscribe जरूर कर लिजिएगा बेल आइकन भी प्रेस कर लिजिए ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए आप सभी का स्वागत है शोशल टोक्स पर मेरा नाम है गोरोग चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा टीजर तो अपब जी ने 14 नमंबर 2020 को ही रिलीज कर दिया था और 100 employees के लिए भी उसने request डाली थी LinkedIn पे फोर game development, game development के लिए उसे इंडिया से ही 100 employees की जुरूरत थी अब employees को भी hire कर रहे हैं टीजर भी रिलीज कर रहे हैं तो इसका मतलब जल्दी कुछ होने वाड़ा है लेकिन problem क्या रही है सबसे बड़ी problem तो यही है कि पहले तो game जो release होगा इंडिया में वो सब ही needs को पूरा करे security and data integration needs जिनकी वज़े से वो पहले हमारी country में ban हुआ था उसे ध्यान में रखना होगा security and integrity of data जिसकी वज़े से उसे दुबारा ban ना होना पड़े तो सबसे पहला point तो यही है जो जो government की needs है वो उनको पूरी तरीके से satisfy करे तब ही वो इंडिया में launch हो सकता है तब ही वो इंडिया में अच्छे से officially यहाँ पर दोबारा से entry कर सकता है teaser release होने के बाद जो gamers हैं creators हैं उनमें बड़ी ही उत्सुता थी excitement थी और यह माना जा रहा था कि 20 November 2020 से PUBG Mobile अपनी campaigning शुरू कर देगा लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ है हो सकता है आप ये वीडियो देखकर जाएं और PUBG लोंच भी हो जाए क्योंकि किसी भी time date announce हो सकती है iOS और Android दोनों के लिए जिस time में वीडियो record कर रहा हूं उस time तक तो ऐसा कुछ नहीं है date announce नहीं हुई है कि कब तक PUBG लोंच होगा कब तक जो gamers है इंडिया में वो इसको खेल पाएंगे दूसरा point यह है कि देखिए धेर सारे 118 के करीब जब PUBG बैन हुआ तो एप सरकार ने government ने बैन किये थे उन में से एक भी application वापिस play store पर नहीं आया है या app store पर नहीं आया है और एक भी application ने कोशिश नहीं की है कि वो दुबारा से इन platform पर इंडिया के server में इंडिया में आ पाए तो ये कुछ out of the way, out of the box करने की कोशिश कर रहे है तो थोड़ा सा जब कोई रास्ते से अलग चलता है तो उसे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है चाहे वो PUBG हो चाहे वो life हो life में भी जब आप कुछ हटके करेंगे तो दिक्कत परेशानी आपको खूब परेशान करेंगी तो दूसरा point यही है कि ये कुछ वे से रास्ते से कुछ हटकर करना चाहरे हैं दुबारा से आना चाहरे हैं तो काफी paper formality, काफी जो मैंने भावी बताया आपको data और security integration की पूरी जो government की शर्ते हैं जो need some को satisfy करेंगे तब ही ये play store पर आप आएंगे इंडिया के server में दोस्तो एक point और हो सकता है आप सभी को पता है कि इंडिया का ही एक PUBG जैसा game October में loan छोने वाड़ा था under mentorship of Akshay Kumar जिसका नाम था 4G जी हाँ ये इंडिया का ही game था इस पर भी एक पूरा viral हुआ था कि अब इंडिया का 4G आएगा मुझे कही ना कही ये लग रहा है कि हो सकता है मैं confirm नहीं कह रहा हूँ हो सकता है कि पहले ये 4G को लेकर आएं क्योंकि देखे कोई भी है पहले अपनी चीज़ को promote करता है और ये कहीना कहीं सही भी है, गलत इसमें कुछ नहीं है, अगर हम पहले हमारी अपनी चीज को परमोट करेंगे, तो ही देश आगे बढ़ेगा, तो ही ये जो डेवलपमेंट देश की वो होगी, तो मुझे ये लग रहा है कि पहले ये 4G गेम को लॉंच करेंगे, कुछ दिन उसका review लेंगे, उसका feedback लेंगे, उसको देखेंगे कि कैसा players, creators response करते हैं उस game को, और उसके बाद ही शायद PUBG की date announce होगी, मैं confirm नहीं कह रहा हूँ, मुझे मेरा अपना view है ये, आप comment में बताएं आपके क्या view है, comment खुला हुआ है, लिखिए कुछ भी, comment कर दीजिए, लास्ट पॉइंट ये है कि security check-up भी crafting को करना होगा, at regular basis ध्यान रखना होगा, कि वे data की जो security और data की जो terms and condition है, इंडिया की, वो violate ना करें, ये security check-up वो cloud-based computing से एक ये feature है, इससे करेंगे थ्रू Microsoft Azure, recently in की deal हुई थी, आप अगर news से जुड़े हुएं तो आपको भी पता होगी, क्राफटन की और Microsoft की, तो cloud-based computing के थ्रू, regular basis पर ये security check-up, security देखेंगे कि data violation तो नहीं हो रहा है, कहीं फिर से इने ban ना होना पड़ जाए, तो Microsoft Azure के थ्रू ये cloud-based computing से security यहाँ पर आसान नहीं होगा, PUBG Mobile India को launch करना काफी बड़ा game है, काफी बड़ी company है, time लगेगा, हो सकता है आने वाले इसी महीने में या और भी थोड़ा ज्यादा time लग जाए, इसको launch होने में, तो देखते हैं क्या रहेगा, बाकी कोई भी update होगा, अगर वीडियो नहीं बढ़ा पाऊ तो वहाँ पर तो जरूर आप सभी को update मिल जाएगा, Instagram ID का link description में है, जाएए और follow कीजिए, तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो, उमीद करता हूँ, content पसंद आया, हो content पसंद आया, तो वीडियो को like करते हुए जाएगा, और चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा, जल्दी मिल मिलूँगा, तब तक अपना और अपने परिवार का बटती मामारी से ध्यान रखें, काफी फैल रही आई है, हमारी COVID-19 स्कूल्स भी अरियाना में तो बंद कर दिये हैं, दोबारा से ड्यू टू कोरोना वाइरस चुटियां हो गई है, जो भी थोड़े बहुत कुछ लेव झाल